हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ chicken wings fry बनाने की recipe. बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और बनाना भी बेहद आसान होता है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। Chicken wings fry बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक किलो चिकन के विंग्स लिए हैं और इन्हें हमने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। इन्हें हमने धोकर छन्नी में रख दिया था ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। चिकन में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। अब हम इसे मैरिनेट कर लेते हैं। तो हम इसमें एक टीस्पून नमक ऐड करेंगे और एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कीजिएगा। आधा टीस्पून गरम मसाले का पाउडर ऐड करेंगे और एक टीस्पून पीली मिर्च ऐड करेंगे। अगर आपके पास पीली मिर्च नहीं है तो फिर आप इसे स्किप कर दीजिएगा। इसकी जगह आप सिर्फ लाल मिर्च से ही इसे बना सकते हैं। और एक टीस्पून चाट मसाले का पाउडर ऐड करेंगे। एक टीस्पून हम इसमें भुने हुए ज़ीरे का पाउडर ऐड करेंगे और एक टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। मिला लेते हैं इन सभी मसालों को चिकन में अच्छी तरह से। जब ये मसाले चिकन में अच्छे से मिल जाएंगे तो हम इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट करके रख देते हैं। तो मसालों को हमने चिकन में अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसे आधा घंटे के लिए मैरिनेट करके रख देते हैं। और इधर हमने एक दूसरा बोल ले लिया है। इसमें चार टेबल स्पून बेसन ऐड करेंगे और दो टेबल स्पून हम इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो फिर आप इसकी जगह चावल का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक टीस्पून हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। एक टीस्पून पीली मिर्च ऐड करेंगे। अगर है तो ज़रूर ऐड कीजिएगा, नहीं है तो सिर्फ इसकी जगह लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर दीजिएगा। और एक चौथाई टीस्पून हम इसमें अजवाइन ऐड करेंगे। अजवाइन को हथेली से रफ करके ऐड कीजिएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और अब हमें इसमें पानी ऐड करना है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका एकदम थिक बैटर तैयार करेंगे। हमें इसका पतला बैटर नहीं चाहिए है। तो ये देखिए बैटर बनकर तैयार हो गया है। अब हमें इसमें दो pinch red orange food colour add करना है। अगर आप फूड कलर नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं, पर डालेंगे तो कलर अच्छा आएगा। मिला लेते हैं इसे अच्छी तरह से। और ये लीजिए हमारे chicken wings fry का बैटर बनकर तैयार है। अब हमें वापस से वही बोल ले लेना है जिसमें हमने चिकन को मैरिनेट करके रखा था और ये सारा बैटर हमें इस चिकन के ऊपर डाल देना है इस तरह से। और अब हम इसे अच्छी तरह से हाथों से मिलाएंगे। और जब हम चिकन को इस तरह से फ्राई करते हैं तो इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। पर आप चाहें तो चिकन को एक से डेढ़ घंटे के लिए मैरिनेट करके रख सकते हैं, पर मैंने चिकन को आधा घंटे के लिए पहले ही मैरिनेट कर लिया था, तो मैं इसे डायरेक्ट ही फ्राई करूँगी। और ये देखिए हमने जो बैटर बनाया था उसके साथ में चिकन को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और हमारा chicken तैयार है फ्राई करने के लिए। तो चलिए हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तेल को हाई फ्लेम पर गरम करेंगे। तेल जो है प्रॉपर गर्म होना चाहिए, बस इतना गर्म होना चाहिए कि जब हम इसके अंदर चिकन डालें तो इसकी कोटिंग ना उतरे। तो तेल को हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से गर्म कर लीजिएगा। तेल जो है अच्छे से गर्म होना चाहिए, बस उसमें धुआं नहीं उठना चाहिए। अब हम इसमें चिकन के पीस ऐड कर देंगे। तो एक बारी में जितना चिकन इसके अंदर आ जाएगा बस हम उतना ही इसके अंदर फ्राई करेंगे।
और पहले हम इसे दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे, क्योंकि जो हमने इसके ऊपर कोटिंग की है वो अच्छी तरह से सेट हो जाए। और दो मिनट के बाद हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करेंगे। चिकन को हमें हाफ़ फ्राई करना है। तो ये देखिए चिकन को हमने तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लिया है और चिकन जो है हाफ़ फ्राई हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं और जो बाकी का चिकन है वो भी हम इसी तरह से फ्राई करेंगे। जब सारा चिकन हाफ़ फ्राई हो जाएगा तो हम इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और जब ठंडा हो जाएगा तो हम इसे दोबारा से फ्राई करेंगे। और ये देखिए सारा चिकन हमने हाफ़ फ्राई कर लिया है। अब हम चिकन को ठंडा कर लेते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे दोबारा से फ्राई करेंगे। तो चिकन जो है हमारा अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। अब हम तेल को हाई फ्लेम पर गर्म करेंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें चिकन को फ्राई कर लेंगे। तो चिकन को हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे और दो मिनट में चिकन अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाएगा। तो ये देखिए चिकन को हमने दो मिनट हाई फ्लेम पर फ्राई किया है और चिकन जो है अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, काफ़ी क्रिस्पी भी हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं और जो बाकी का चिकन है वो भी हम इसी तरह से फ्राई करेंगे। और ये लीजिए हमारा बहुत ही मज़ेदार chicken wings fry बनकर तैयार है। अब हम इसे दूसरे बाउल में पलट लेते हैं और इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मिला लेते हैं इसे अच्छी तरह से चिकन में। और ये लीजिए हमारा बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रिस्पी chicken wings fry बनकर तैयार है। तो आप भी ट्राई कीजिएगा इस chicken wings fry की रेसिपी को। और अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।